Hello dear students, welcome my YouTube channel skillclasses में आज हम आपको पढ़ा रहे हैं class 8 की मैथ exercise 4.2, question नंबर है 2। प्रीवियस वीडियो में question नंबर 1 पढ़ा चुके हैं, क्योंकि 1 और 2 बिल्कुल सिमिलर question है, इसलिए आप अगर अभी तक question 1 नहीं पढ़ पाए तो ऊपर आई बटन में भी आपको लिंक मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में playlist की लिंक मिल जाएगी जहां से आप सभी वीडियो पढ़ सकते हैं। तो इसे जरूर ध्यान रखिए क्योंकि 1 और 2 बिल्कुल रिलेटेड question है, इसलिए आपको बहुत ज्यादा हेल्प होगी, इसलिए आप question नंबर 1 भी पढ़ लीजिएगा। देखिए यहाँ पे question नंबर 2 हमसे क्या कह रहे हैं, express the number in usual form. आपको क्या बताने हैं कि जो यहाँ पे नंबर्स दिए गए हैं, यहाँ पे हमने 2 नंबर्स लिए हुए ए बी ऑप्शन पे A B C D E करके question दिए गए हैं, तो इसमें से हमने आपको 2 क्वेश्चन यहाँ पे पढ़ा रहे हैं। इनको क्या करना है, यूजुअल फॉर्म में राइट करना है। यानी फर्स्ट question में देखिए पहले हमने पूछा कि स्टैंडर्ड फॉर्म में राइट करने के लिए, यानी इस तरह के question यानी स्टैंडर्ड फॉर्म में राइट करना था। अब हमें कहा गया स्टैंडर्ड फॉर्म में हम दे रहे हैं, आप हमें इनके यूजुअल फॉर्म यानी आपको नंबर जो ऊपर फर्स्ट question था उस तरह हमें राइट करने हैं। तो सिमिलर क्वेश्चन है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या करना होगा। देखिए जब भी आपको इस तरह करके आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में question दिए जाए और यूजुअल फॉर्म में राइट करना हो तो थोड़ी सी बातों को बहुत ध्यान रखने की जरूरत है। जब भी आपको 10 की पावर माइनस में दिया जाए वैल्यूज, तो ध्यान ये रखिएगा कि जब भी आपको 10 की पावर माइनस में वैल्यूज दी जाए तो हम कैसे सोल्यूशन करेंगे, तो इस पर भी ध्यान देने की बहुत ज्यादा जरूरत है। जो नंबर आपको दिए गए 408, ये आप लास्ट पे नोट करिएगा इस तरह 408 सॉरी 402, यानी जो भी नंबर्स आपको दिए गए उनको नोट करिए। पॉइंट नहीं लगाने हैं, पॉइंट लगाने के लिए हमने आपसे कह रहे हैं, सिर्फ आप नंबर नोट कर लीजिए, नंबर नोट कर लिए। और 10 की पावर 7 लिखी हुई है, इसका मतलब यह है कि इसमें जो जीरो लगेंगे वो 4082 के पीछे लगेंगे, यानी बैक, बैक साइड पे। और जितने 7 है इसका मतलब है 6 जीरो लगेंगे, 1 2 3 4 5 6, और यहाँ पॉइंट लगा लेंगे, फिर जीरो लिख देंगे, that is answer. ये हो गया यूजुअल फॉर्म। देखिए रूल और ट्रिक पर ध्यान देंगे तो कभी question रॉन्ग नहीं होंगे, इसलिए हम आपसे कह रहे हैं कि रूल और ट्रिक और मेथड के हिसाब से पढ़िए तो प्रॉब्लम आपको बिल्कुल भी नहीं। क्या करना होगा, 402 को सबसे पहले आपको नोट करना है। इसके बाद अगर यहां पर माइनस का 7 लगा हो, यानी माइनस यानी 10 की पावर माइनस पे हो, तो वैल्यू जो भी नंबर होंगे उसमें पीछे की ओर हमें जीरो लगाने होंगे। अगर यहाँ पे 7 है तो आपको 6 जीरो लगाने हैं, 1 2 3 4 5 6। क्यों? क्योंकि 6 के बाद ये जो हमने फोर, फोर पॉइंट लिखा हुआ था वो पॉइंट तो हमने पीछे की ओर कर दिया ना, बैक की ओर कर दिया, इसलिए वहां पर ये क्या हुआ है 6 और 1 7 यहाँ पर हमने काउंट कर लिए। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरह हम इसको राइट कर सकते हैं। तो यहाँ पर यही ध्यान रखने की जरूरत है कि आपको 1, अब यहां से देखिए 1 2 3 4 5 6 7, देखिए 7 डिजिट हो गई, तो 7 डिजिट पहले हमने पॉइंट लगाया हुआ है, इसलिए यहां पर हम 6 0 पहले पॉइंट लगा देंगे, that is answer. तो I hope ये 2a clear हो गया होगा। और अब आपको 2b में ध्यान दीजिए तो 2b question क्या कह रहे हैं, 6.5 मल्टीपल 10 की पावर 8, यहां पर भी देखिए, बिल्कुल ध्यान दीजिए, अगर हम टेन की पावर प्लस पे हो तो कैसे सोल्यूशन करेंगे, तो फिर क्या करेंगे, इसको आप यानी जो नंबर दिए गए उनको आप सबसे पहले लिखेंगे। तो 65 लिख लिए और 10 की पावर 8 है, इसका मतलब इसमें सेवन जीरो यानी वन, वन डिजिट आप पहले ही कम कर दीजिए। आपको कितने जीरो लगाने, seven zero, one two three four five six seven, और यहां पर पॉइंट आप लगा दीजिए, दैट इज आंसर, यानी six point five zero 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 zero, that is answer. यानी इस तरह आपको नंबर राइट करने की जरूरत है। बस यही दो बातें ध्यान रखिए। अगर टेन की पावर माइनस पे है तो इसका मतलब है कि नंबर आपको लास्ट पे लिखकर उसके पहले आपको जीरो लगाने होंगे और वन डिजिट हम कम कर देंगे। और अगर आपकी टेन की पावर प्लस पे दी जाए तो आपको उस नंबर को पहले लिखना होगा और वन डिजिट कम करके उतने जीरो लगा दिए, that is a right answer. बस यही ट्रिक है, इसी ट्रिक के रूल के मेथड के हिसाब से आपको पढ़ना चाहिए। बाकी देखिए सी डी ई question है, बिल्कुल सेम यही रूल है, सेम यही प्रोसेस है। आप इन question को बड़े आराम से और बड़े इजीली तरीके से कर सकते हैं। चलिए इसमें देखिए सी question हम आपको एक और पढ़ा देते हैं, बिल्कुल इजी भी है और जल्दी से question हो जाएगा, इसलिए मैं आपको पढ़ा दे रहा हूं। जैसे देखिए आप देखिए वन मल्टीपल टेन की पावर माइनस थ्री क्या राइट करेंगे, तो देखिए मैंने अभी पढ़ाया आपको, अगर टेन की पावर माइनस पे हो तो आपको वन लिखना है, लिख लिए, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। इसके बाद देखिए थ्री लिखा हुआ है, टेन की पावर माइनस थ्री, तो इसको वन पहले ही कम कर दीजिए, इसका मतलब टू जीरो, तो आपको क्या लगाना है, टू जीरो पहले पॉइंट आप लोग का लगा देना है, दैट इज आंसर कंप्लीट। बस आपको यही ध्यान रखने की जरूरत है, माइनस में हो तो पीछे की ओर जीरो लगाते हैं और अगर टेन की पावर प्लस पे है तो आगे की ओर जीरो लगाते हैं, और जो पावर हो उसमें वन डिजिट पहले ही कम कर लेते हैं। बस यही रूल के हिसाब से कोई भी नंबर आपको दिए जाए, क्योंकि यही question नहीं, question है तो जरूर यही, पता नहीं क्यों एग्जामिनेशन में हमें सर कुछ चेंजमेंट करके भी question दे सकते हैं, इसलिए आपको यही question और इसी मेथड के हिसाब से करना चाहिए। वीडियो पसंद आए, question समझ में तो लाइक जरूर करिए, हमारे चैनल पर नए हो अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस करिए, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहे। साथ में आपके जो भी क्लास एट के फ्रेंड हो उनको मेरा वीडियो शेयर भी कर दिए, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके और अच्छे से अच्छे एग्जामिनेशन में मार्क गेन हो सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट question, question number third पे, नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट पार्ट पे। वो question नंबर लास्ट question होगा exercise 4.2 का, तो बहुत ध्यान से पढ़िएगा और वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है, इसलिए आप question नंबर थर्ड पे जरूर ध्यान दीजिएगा। Thanks for watching this video.